नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। दोस्तों इंग्लैंड और स्कॉटलैंड का जो मैच है, इस मैच के जो पंटर पिक है वो मैं आज आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं, जो आपको ग्रैंड लीग में बहुत जबरदस्त रैंक ला कर देंगे। और कल के जो हमारे दोनों मैचेस थे ना, वो वन साइडेड रहे, इजी क्लीन स्वीप किया था हमने स्मॉल लीग के अंदर, और आज भी कुछ ऐसा ही करने वाले हैं। कौन कौन से ऐसे स्कॉटलैंड के प्लेयर हैं जो आपकी टीम में जगह बना सकते हैं, इसके बारे में चर्चा कर लेंगे। किस पर रिस्क लेना है ये हम देख लेंगे, जिससे एक अच्छा कॉम्बिनेशन तैयार कर सके। लेकिन जो ज़रूरी चीज़ है वो ये कि अगर अभी तक आप लोगों ने Telegram पर हमें ज्वाइन नहीं किया है तो Telegram पे ज्वाइन कर लेना। टॉस के बाद आपको Pitch Report मिल जाएगी, आपको फाइनल अपडेट मिल जाएगा, अगर कोई नया खिलाड़ी आता है उसका रिकॉर्ड मिल जाएगा, और आपको क्या रिस्क लेना है वो हम वहां पे क्लियर कर लेंगे। इसके लिए आपको Telegram ज्वाइन करना पड़ेगा और Telegram का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में दिया है। और आज की इस वीडियो में एक और ज़बरदस्त ऑफर लेकर आया हूं, ग्रैंड लीग का टॉप प्राइज आप जीत सकते हो सिर्फ एक रुपए में, और एक नहीं दो टीम्स के साथ में। ये कैसे होगा, कहाँ होगा और कैसे होगा, सब कुछ मैं आपको डिटेल में समझा दूंगा। बस आपको करना इतना है कि वीडियो को पूरा देख लेना है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ये काम बहुत ज़रूरी है, यहीं से शुरुआत होती है। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ में बेल आइकन पर प्रेस कर देना और वीडियो का आगाज़ लाइक के साथ में करिएगा। कॉमेंट करके बताइए कि इस मैच में सबसे ज़्यादा फैंटेसी पॉइंट कौन कर रहा है। चलिए बात कर लेते हैं वेन्यू के बारे में। मैच होगा केनिंग्टन ओवल ब्रिज टाउन बारबाडोस में। ये मैच है वेस्ट इंडीज के अंदर और इस मैदान पर टोटल मैचेस खेले गए हैं 24, जिनमें से 16 बार पहले बैटिंग करने वाली टीम ने मैच को विन किया है। ज्यादातर मैचेस की अगर हम बात करेंगे तो यहां पर आपको क्या देखने मिल रहा है कि लो स्कोरिंग मैचेस हमने मैक्सिमम टाइम देखे हैं। और जो इस मैदान पर पिछले कुछ मैचेस खेले गए, अगर हम उनकी बात करें तो जो पिछला मैच था ओमान और नामीबिया का, एक लो स्कोरिंग मैच था जिसमें हमने सुपर ओवर भी देखा था। तो दोस्तों यहाँ पे वैसे तो आप इसके पहले कुछ 171, एक सौ तिरानवे और एक सौ उन्यासी जैसे स्कोर देख रहे होंगे, लेकिन पिछला जो मैच था वो लो स्कोरिंग हुआ और लो स्कोरिंग मैच ऐसा हुआ कि फंस भी गया था। स्कोर करने वाले प्लेयर कौन थे? यहाँ से खालिद केल थे जिन्होंने नंबर पाँच पर बैटिंग की थी। यहाँ पे फ्रेलिंक थे जिन्होंने नंबर तीन पर बैटिंग करते हुए 45 का स्कोर किया था। पावर प्ले में तीन विकेट यहाँ है, यहाँ पे जीरो था, इंग्लैंड ने बैटिंग की थी, यहाँ पर एक विकेट आया, इंग्लैंड ने बैटिंग की, यहाँ पे वेस्ट इंडीज ने बैटिंग की तो जीरो विकेट थे। तो आप ये मान लीजिएगा कि आपको पावर प्ले में विकेट देखना मिले ये ज़रूरी नहीं है। पावर प्ले में बहुत हद तक ये हो सकता है कि बिना किसी विकेट के छह ओवर कंप्लीट हो जाए। खासतौर से अगर इंग्लैंड पहले बैटिंग कर रही है ना तो इसके चांसेस ज़्यादा होंगे, लेकिन अगर स्कॉटलैंड पहले बैटिंग कर रही है तो कुछ स्थिति इस तरह की बन सकती है जिसमें आपको दो से लेकर तीन विकेट देखने मिल जाएंगे। इस मैदान के ऊपर स्पिनर्स ने भारी कमाल किया है। भारी कमाल कैसा, यहां पे देखिए पांच विकेट स्पिनर्स को मिले, यहाँ पे चार विकेट है, यहाँ पे सात विकेट स्पिनर्स के खाते में है और यहाँ पे छह विकेट स्पिनर्स ने निकाले हैं। मतलब स्पिनर्स को अवॉइड नहीं कर सकते हो। जैसे हमने केशव महाराज को अवॉइड नहीं किया था कल के मैच में, वैसी ही कुछ स्थिति यहाँ है। तो आदिल रशीद आपको मिलेंगे, मोइन अली आपको मिल जाएंगे, तो जिनको हम अवॉइड नहीं कर सकते हैं। और दूसरी तरफ से मार्क वॉट आपको मिलते हैं। तो ये सारे जो प्लेयर्स हैं ना स्पिनर्स, इन पे भी आपको नज़र बना के रखनी है। आपको चांसेस हैं कि विकेट निकाल कर दे सकते हैं। और पहला जो आपके लिए हिंट है कि ये स्पिनर्स आपको दो से लेकर तीन विकेट निकाल कर देंगे। अधिकतर प्लेयर क्या करेंगे, मार्क वुड को रख लेते हैं, टॉपली को रख लेंगे, या फिर आपको मिलेगा आर्चर, आपको मिलेगा वहां पे एक और जॉर्डन, लेकिन रशीद को अधिकतर लोग छोड़ के चलेंगे। इसके पीछे आप ये देख सकते हैं कि फ़ायदा मिल सकता है स्पिनर्स को रखने का। यहाँ पे ये चीज़ क्लियर है दोस्तों। जहाँ पे आपको चीज़ समझ में आती जाए ना, बस वहीं पर वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आप लोगों के लाइक और कमेंट के बिना वीडियो बनाना बेकार है। और आज की इस वीडियो का टारगेट बहुत छोटा सा रखूंगा, 5000 लाइक कंप्लीट करने हैं। नीचे जो लाइक का बटन है उस पर क्लिक करो और 5000 लाइक जल्दी से कंप्लीट कर दो। अब चलिए दोस्तों, दोनों टीम्स ने हेड टू हेड तो कोई मैच नहीं खेला है। हम पहले ये देख लेते हैं कि कैसे आप ग्रैंड लीग में जो कॉन्टेस्ट है, मेगा कॉन्टेस्ट, वो आप एक रुपये में कैसे ज्वाइन कर सकते हो और कहाँ कर सकते हो। तो इसके लिए आपको करना बस इतना सा है कि मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में आप लोगों के लिए एक लिंक दिया है My11Circle एप्लीकेशन का, जाकर डाउनलोड कर लो। डाउनलोड करने के बाद आप एक घंटे के अंदर जैसे आप साइन अप करते हो और साइन अप करने के एक घंटे के अंदर जब आप कॉन्टेस्ट ज्वाइन करने जाएंगे तो आपको दो मेगा कॉन्टेस्ट ज्वाइन करने का मौका मिलेगा, वो भी सिर्फ एक रुपए में। और उस मेगा कॉन्टेस्ट का प्राइस पता है कितना होगा दोस्तों? प्राइस होगा एक करोड़ रुपए। और सबसे बड़ी कमाल की बात पता है क्या है, अब चाहे इंडिया के मैचेस हो या नॉन इंडिया के मैचेस या बी टीम के मैचेस या सड़ी टीम के मैच भी होंगे ना, तो फर्स्ट प्राइज आपको ग्रैंड लीग का एक करोड़ मिलने वाला है। और ये सिर्फ आपको मिलेगा My11Circle एप्लीकेशन पे, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में दिया हुआ है। अब सबसे बढ़िया चीज, अगर आपको कुछ और एक्स्ट्रा बेनिफिट चाहिए तो आप लोग मेरे कूपन कोड TALENT23 का इस्तेमाल कर सकते हो, जिससे जब भी आप पहली बार deposit करोगे तो आपको 20% का एक्स्ट्रा कैश मिल जाएगा। ये वर्ल्ड कप के लिए है और पहले जो नया यूजर है उसके लिए है। अब बात कर लेते हैं इंग्लैंड का Playing XI और इंग्लैंड का बैटिंग ऑर्डर प्लस गेंदबाजी के बारे में। सबसे पहले अगर बात करें तो बटलर और सॉल्ट ओपन करेंगे, विल जैक नंबर तीन आएंगे। गेंदबाजी में आपको कौन मिलेगा? गेंदबाजी में आर्चर नई गेंद के साथ में आ जाएंगे। अगर सैम करन खेलते हैं तो वो नई गेंद के साथ में मिलेंगे। मार्क वुड और क्रिस जॉर्डन मिडिल ओवर्स में, आदिल रशीद और मोइन अली आपको बीच के ओवर्स में गेंदबाजी करते हुए मिल जाएंगे। बहुत हद तक ये भी देख सकते हो कि मोइन अली नई गेंद के साथ में आपको गेंदबाजी करते हुए नजर आ जाए, तो ये आपको देखने मिल जाने वाला है। अब रही बात बल्लेबाजी की, तो बटलर, सॉल्ट और विल जैक आदि से ज्यादा बल्लेबाजी इन तीनों के ऊपर खत्म हो जाएगी। मैं उम्मीद नहीं कर रहा हूं कि बैरिस्टो और ब्रुक की भी बैटिंग आए। अगर इनकी बैटिंग आएगी तो क्या कंडीशन होगी वो मैं आपको आगे क्लियर कर दूंगा।
स्कोर कौन कौन से प्लेयर करेंगे वो हम समझ लेते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे वेन्यू रिकॉर्ड के बारे में। तो इस मैदान के ऊपर बटलर ने चार मैच खेलकर 109 बनाया है, वहीं फिल सॉल्ट ने चार मैच खेलकर 100 इन्होंने किया है और दोनों ने एक एक बार 50 से ऊपर का स्कोर किया है। नंबर तीन, नंबर चार पे Will Jack और बेरिस्टो है। फिर आपको मिलते हैं ब्रूक, जिन्होंने दो मैच में 11 किया है, और मोइन अली इस मैदान पे सात मैचेस में एक बार 50 से ऊपर का स्कोर कर चुके हैं। गेंदबाजी में इनके पास में ऑप्शन है कि मोइन अली पांच विकेट निकाल चुके हैं, आदिल रशीद निकाल चुके हैं नौ विकेट और क्रिस जॉर्डन निकाल चुके हैं चार विकेट इस मैदान के ऊपर। मतलब इन खिलाड़ियों को इस मैदान पर पहले से खेलने का एक्सपीरियंस है। अब पहला नाम है बटलर का, जिन्होंने 27 इनिंग में 41 का बैटिंग एवरेज है, चौरासी का हाईएस्ट है और 8 बार 50 से ऊपर का स्कोर है। ये जो इनका पूरा रिकॉर्ड है ये 2022 से लेकर 2024 के बीच का है, जिसमें पहले बैटिंग करते हुए 6 बार 50 से ऊपर का स्कोर है। और रिसेंटली जो आप ये 80 प्लस का स्कोर देख रहे हैं ना, यही एक स्कोर इन्होंने अभी पाकिस्तान के सामने कुछ दिन पहले ही किया है। तो कुल मिलाकर अभी हाल ही में देखा जाए तो ठीक ठाक फॉर्म में है और कमजोरी कुछ भी नहीं है। इस हिसाब से जो पहला आपके लिए कैप्टनसी और कंफर्म प्लेयर बनता है वो है बटलर। सेकंड नाम है फिल सॉल्ट। फिल सॉल्ट जब भी गंदी गेंदबाजी आएगी ना, 170 के स्ट्राइक रेट से रन मारेंगे, ये आप ध्यान रखिएगा। अब 22 इनिंग में 36 का बैटिंग एवरेज है, स्ट्राइक रेट 166 का है, जिसमें दो पचास और दो बार 100 से ऊपर का स्कोर शामिल है। अब इन्होंने पहले बैटिंग करते हुए तो कोई 50 नहीं किया, लेकिन जब बात सेकंड इनिंग की आई है तो दो पचास और एक बार 100 से ऊपर का स्कोर कर चुके हैं। दोनों इनिंग्स में लगभग 30 से ऊपर का बैटिंग एवरेज है। ये खिलाड़ी आपके लिए अच्छा पिक होगा। अब वैसे भी हमें पावर प्ले में विकेट नजर नहीं आए इस मैदान के ऊपर ज्यादा, तो चांसेस हैं कि ये दोनों खिलाड़ी आपको एक अच्छा स्कोर करके दे जाएंगे। नंबर तीन पे आपको कौन मिलता है, वहां है Will Jack, जिसका ये जो रिकॉर्ड दिख रहा है ना, ये उस हिसाब का नहीं है जिसको हम कह सकें जो इनको जस्टिस दिला रहा हो। हाल फिलहाल की स्थिति में Will Jack को जो हमने आईपीएल में देखा था उस हिसाब से हम उनको टीम में शामिल करेंगे। गेंदबाजी नहीं करा रहे हैं इनसे, गेंदबाजी अगर कराते तो फिर मैं इनको कंफर्म कैप्टन करता अपनी टीम का। चूंकि गेंदबाजी नहीं कर रहे हैं तो फिर ये मेरे लिए होंगे एज अ प्लेयर नंबर तीन पर बैटिंग करते हुए। हालांकि दोस्तों ध्यान रखिएगा, इनको सबसे बड़ी दिक्कत है स्पिन खेलने में। स्पिन को ये बहुत परेशानी रहे। यहाँ पे आप देख भी सकते हो, ऑर्थोडॉक्स ने तीन बार आउट किया, लेग ब्रेक ने भी तीन बार आउट किया है। मतलब देखा जाए तो टोटल तेरह इनिंग तो खेली है, जिसमें से छह बार स्पिनर ने और पांच बार राइट आर्म मीडियम ने आउट किया है। फिर है इसके बाद यहाँ पे राइट आर्म मीडियम में क्रिस सोले, मार्क वॉट और क्रिस ग्रीविस आपको मिलते हैं, जो कि इस तरह की गेंदबाजी करते हैं। फिर आता है नाम बेरिस्टो का। बेरिस्टो जो प्लेयर है वो बिल्कुल भी मतलब ऐसा कह सकते हो कि आप भरोसे का प्लेयर नहीं है। ये इस तरह का प्लेयर है कि अगर आपने छोड़ दिया तो स्कोर कर देगा, ले लिया तो नहीं करेगा वाली स्थिति बनती है। अब कुल मिलाकर इन्होंने चार बार पचास से ऊपर का स्कोर किया है अपनी 26 इनिंग में, मतलब एक पचास बनाने के लिए लगभग लगभग पांच से छह इनिंग का इस्तेमाल किया है।
पाँच से छः इनिंग एक पारी में, मतलब एक पचास बनाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। लेफ्ट आर्म मीडियम इनको दिक्कत देता है और यहाँ पे ब्रैडली करी हैं जो कि इस तरह की गेंदबाजी करते हैं। चूँकि अगर पहले बैटिंग कर रही होगी इंग्लैंड की टीम तो तो चांसेस हैं कि इनकी बैटिंग आ जाएगी, लेकिन अगर इंग्लैंड सेकंड बैटिंग कर रही है तो फिर आप ये मान लीजिएगा कि बेयरस्टो की बैटिंग शायद शायद क्या बिल्कुल आप एट्टी से नाइन्टी परसेंट मान के चल सकते कि नहीं आ पाएगी। फिर इसके बाद है हैरी ब्रूक, सत्ताईस का बैटिंग एवरेज है। ये दो बार 50 से ऊपर का स्कोर कर चुके हैं और दोनों 50 जो है इन्होंने पहले बैटिंग करते हुए किए हैं। बहुत हाइक मिली थी इनको जब ये नए नए खेलने आए थे और बहुत ताबड़तोड़ खेल रहे थे, लेकिन पिछला कुछ समय उतना बेहतर नहीं निकला है। अब अगर टॉप ऑर्डर भी इनका जल्दी विकेट दे रहा है इंग्लैंड का तो भी मैं ब्रूक को अपनी टीम में जगह नहीं दे पाऊंगा, क्योंकि मेरी नज़रों में ये उतने बेहतर बैटिंग नहीं कर रहे हैं रिसेंटली इस हिसाब से। वैसे देखा जाए तो ऑर्थोडॉक्स इनको चार बार आउट कर चुका है, लेग स्पिन इनको आठ बार आउट कर चुका है। क्लियर सी बात है कि स्पिन को तो ये बिल्कुल समझ ही नहीं पा रहे हैं। अगर पिच ने जरा सा भी टर्न लिया ना तो ये खिलाड़ी कहीं से कहीं तक आपके काम नहीं आएगा। क्रिस ग्रीविस यहाँ पे मौजूद है और मार्क वॉट, मार्क वॉट इस टीम के बढ़िया स्पिनर है, फिर भी ये विकेट निकालते हैं। फिर इसके बाद है मोइन अली। अब दोस्तों मोइन अली जो है ना ये आपके वाइस कैप्टन का काम करेंगे। कब करेंगे? अगर आपको गलती से या फिर कहीं से भी ऐसा लग रहा है कि टॉप ऑर्डर नहीं चला इंग्लैंड का, तो फिर सीधा जो मोइन अली है ये वाइस कैप्टनसी का रोल कर सकते हैं। लेकिन अगर टॉप ऑर्डर बेहतर स्कोर कर रहा है, बेहतर बैटिंग कर जाएगा, तो फिर ये एज अ प्लेयर ही आप रखिएगा, क्योंकि आपको गेंदबाजी से अगर विकेट दे जाए तो बस वही प्रॉफिट होगा, नहीं तो ये चांसेस ना के बराबर हैं। क्योंकि बैटिंग की अगर बात करोगे तो सिर्फ छब्बीस का बैटिंग एवरेज है और गेंदबाजी में भी ऐसा नहीं है कि आते ही ताबड़तोड़ विकेट निकाल देंगे। हाँ ये है कि आपको दो ओवर की गेंदबाजी देंगे। पिछला अभी हमने जो पाकिस्तान के सामने बैटिंग गेंदबाजी देखी थी वहां पे तीन ओवर डाल दिए थे, इस वजह से मैं इनको टीम में रखने की सलाह दे सकता हूं बस, क्योंकि वहां तीन ओवर कर दिए थे पाकिस्तान के सामने। अब चूंकि मिचेल लीस्क जो है इनको परेशान कर सकते हैं और क्रिस ग्रीविस के सामने भी इनको दिक्कतें आती हुई नजर आएंगी। इसके बाद अगला नाम है सैम करन का। सैम करन और नई गेंद के साथ में गेंदबाजी करेंगे तो इनको छोड़ना मुश्किल होगा, क्योंकि नई गेंद के साथ में हम ज़्यादा नहीं तो एक विकेट तो मान के चल रहा हूँ स्कॉटलैंड का खास तौर से। यहाँ पे देखोगे पहले गेंदबाजी करते हुए उन्नीस विकेट है, सेकंड करते हुए चौदह विकेट है। चूंकि बल्लेबाजी कर लेते हैं, जब हम मोइन अली और हैरी ब्रूक की बल्लेबाजी की उम्मीद नहीं कर रहे हैं तो फिर तो ये तो बहुत नीचे है। इसीलिए बैटिंग रिकॉर्ड देखने से फायदा है नहीं, गेंदबाजी की देखेंगे तो नई गेंद के साथ में आपको गेंदबाजी करते हुए नजर आ जाएंगे। इसके बाद क्रिस जॉर्डन है। जॉर्डन जनरली अगर आप देखेंगे तो डेथ ओवर के स्पेशलिस्ट हैं, मतलब डेथ ओवर में गेंदबाजी करते हैं, या फिर ये कह लो कि नौ की इकोनॉमी से पिटते हैं और पिटते पिटते विकेट मिल जाता है, या फिर आप ये कह सकते हो। और आप एक चीज़ का ध्यान रखना, मैंने पूरे आईपीएल में आपको बताया था, एक एक प्लेयर ऐसा हर टीम से मैंने किया था कि इसको पूरे टूर्नामेंट में कैप्टन बनाना है, उसमें जॉर्डन है। जॉर्डन को पूरे टूर्नामेंट में आपको कैप्टन बनाना है जब तक ये खेल रहे हैं, क्योंकि ये आपको कभी भी तीन से लेकर चार विकेट निकाल कर दे सकते हैं। इसके पीछे का कोई ऐसा बहुत विशेष लॉजिक नहीं है, बात बस इतनी सी है कि ज़्यादातर गेंदें ये वेरिएशन के साथ में यूज करते हैं, कई बार मिस हिट होने पर इनको तीन से चार विकेट मिल जाते हैं। बस इसीलिए आपको इनको कैप्टन करना है, और वो भी जब जब ये पहले गेंदबाजी कर रहे हों। इसके बाद अगला नाम है जोफ्रा आर्चर का। जोफ्रा आर्चर 17 इनिंग 21 विकेट है, पहले गेंदबाजी करते हुए 13 और सेकंड गेंदबाजी करते हुए 8 विकेट है। इसके बाद आदिल रशीद की बात करेंगे तो इन्होंने निकाला है 17 विकेट, पहले गेंदबाजी करते हुए 8 है और सेकंड करते हुए 9 विकेट है। ये पिछले एक साल का इनका रिकॉर्ड है जिसमें हाईएस्ट नहीं है, सिर्फ दो ही विकेट है और दो विकेट का हाईएस्ट मतलब सिर्फ एज अ प्लेयर टीम में जगह बना पाएंगे। इसके बाद है मार्क वुड। मार्क वुड की अगर बात करेंगे तो 17 इनिंग 29 विकेट इनके पास हैं और ये खिलाड़ी पहले गेंदबाजी करते हुए आपका वाइस कैप्टन और कैप्टन दोनों का काम कर सकता है। तो दोस्तों यहाँ पे इंग्लैंड की टीम है जो फिनिश होती है, देखा जाए तो स्कॉटलैंड के खिलाफ सारे ही प्लेयर ऐसे रहेंगे जो आपके लिए ज़रूरी रहेंगे, खासतौर से टॉप थ्री बैटिंग से और नीचे से चार पांच गेंदबाज। अब अगर हम बात कर रहे हैं स्कॉटलैंड की तो जॉर्जी मुनसे इस टीम के इंपॉर्टेंट पिक है। फिर आता है रिची बैरिंगटन जो कि दूसरे ऐसे प्लेयर है जो इस टीम के लिए इंपॉर्टेंट पिक है। फिर तीसरा जो प्लेयर है इस टीम की तरफ से वो है मिचेल लीस्क, और फिर गेंदबाजी में जो इनके पास में बढ़िया ऑप्शन है वो है मार्क वुड और क्रिस ग्रीविस। ये इस टीम के साथ सबसे बेहतर प्लेयर हैं। और एक है ब्रैड व्हील। ये तो दोस्तों तीन गेंदबाज और तीन बल्लेबाज इस टीम के पास में काफी हद तक बेहतर हैं। अब चूंकि अगर हम बात कर रहे हैं कॉम्बिनेशन तैयार करने की, तो वैसे तो हमारा ज़्यादातर फोकस होगा कि पूरे गेंदबाज रख लिए जाए इंग्लैंड के और कुछ बल्लेबाज रखे जा सकते हैं स्कॉटलैंड के, तो वो कौन-कौन से हैं ज़रा देख लेते हैं। पहले अगर इस टीम की गेंदबाजी की बात करें तो आपको क्रिस सोले और ब्रैड व्हील नई गेंद के साथ में गेंदबाजी करते हुए नजर आ जाएंगे। मिडिल ओवर्स मार्क वॉट भी कई बार नई गेंद के साथ में बॉलिंग करते हुए नजर आते हैं और बाकी जो गेंदबाज हैं ये मिडिल ओवर्स में आपको नजर आएंगे। ब्रैडली क्री जो है ये डेथ ओवर में कुछ ओवर करते हुए नजर आ सकते हैं। इस मैदान पे स्कॉटलैंड के किसी भी खिलाड़ी ने पहले कभी कोई मैच नहीं खेला है। अब प्लेयर्स रिकॉर्ड की बात करेंगे। अभी दोस्तों यहां तक की चीजें अगर क्लियर हो रही हैं तो वीडियो को लाइक कर देना और Telegram जिन जिन लोगों ने ज्वाइन नहीं किया कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में मौजूद है। जरा देखें अब जॉर्जी मुनसे की हम बात कर रहे थे, इनका बैटिंग एवरेज 30 का है और पहले बैटिंग करते हुए 450 और 100 का स्कोर ये पहले कर चुके हैं। इनको राइट आर्म फास्ट बॉलिंग ने आउट किया है, लेग स्पिन ने इनको आउट किया है। तो अगर राइट आर्म फास्ट बॉलिंग इनको परेशान कर रही है तो जो आर्चर हैं और जो मार्क वुड हैं जो नई गेंद के साथ में गेंदबाजी करते हैं तो इनके लिए दिक्कतें खड़ी कर सकते हैं, मतलब इस खिलाड़ी को हम उतनी प्रेफरेंस नहीं दे पाएंगे। फिर नंबर दो पे आपको कौन मिलेगा? नंबर दो पे आपको मिलेंगे चार्ली, और चार्ली ने दो मैचेस खेल के पंद्रह रन बनाया है। तो अभी मैं कोई एक्सपेरिमेंट करने के मूड में नहीं हूं तो इनको सीधा छोड़ूंगा। फिर आऊंगा मैं नंबर तीन पे। नंबर तीन पे ब्रेंडन मैकमुलन में आपको मिलेंगे, जिनका बैटिंग एवरेज लगभग 40 के आसपास का है। छह मैचेस में दो बार 50 से ऊपर का स्कोर कर चुके हैं। ये वो खिलाड़ी है नंबर तीन पर जो बैटिंग कर रहा है, आप इसको अपनी टीम में रख सकते हो। लेग स्पिन इनको परेशान करती है, चूंकि नई गेंद के साथ में बैटिंग करने का मौका मिलेगा, फास्ट बॉलर्स को खेलने का मौका मिलेगा। इस वजह से मैं अभी के लिए लेग स्पिन को इनकी कमजोरी ना मानते हुए सिर्फ स्टार्टिंग में इनसे 20-25 रन की उम्मीद कर सकता हूँ। फिर आपको नंबर चार पे मिलेंगे बैरिंगटन, दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट पिक जिसकी कमजोरी सिर्फ ऑफ स्पिन है। यहाँ पे ऑफ स्पिन के नाम पे मोइन अली मिलेंगे, जो कि कंफर्म भी नहीं है कि ओवर डालेंगे या नहीं डालेंगे। तो बैरिंगटन को रख सकते हो पहले बैटिंग करते हुए, स्पेशली पांच बार पचास से ऊपर का स्कोर है। और रही बात इनकी गेंदबाजी की, सॉरी सेकंड इनिंग की, तो एक पचास से ऊपर का स्कोर इन्होंने किया है। इसके बाद मैथ्यू क्रॉस ने उतना कुछ खास किया नहीं है, बैटिंग एवरेज 21 है, 50 इनके खाते में है नहीं। राइट आर्म मीडियम अगर किसी बल्लेबाज को परेशान कर रहा है तो वो वैसे भी आपके कोई काम नहीं आ सकता है। बैटिंग एवरेज इनका 12 का है राइट आर्म मीडियम के सामने। इसके बाद है दोस्तों मिचेल लीस्क, दूसरा एक बेहतर प्लेयर इस टीम का, जिसके पास में 20 इनिंग में 20 विकेट है और पहले गेंदबाजी करते हुए 4 और सेकंड करते हुए 16 विकेट है। चूंकि ऑफ स्पिन करते हैं और वैसे मैं ऑफ स्पिन को इतनी दिक्कत नहीं मान रहा हूं, लेकिन हाँ अगर टर्न हुआ तो बड़ी दिक्कत आ सकती है। ऑर्थोडॉक्स इनको बैटिंग करने में दिक्कत करता है, जो अभी इंग्लैंड के पास में नहीं है। 50 इन्होंने किया नहीं है और बैटिंग एवरेज भी इनका बहुत कम का है। फिर अगला जो नाम आपको मिलता है वो है ग्रीविस। ग्रीविस के बारे में मैंने आपको बताया था कि लेग स्पिन गेंदबाजी करते हैं, विकेट निकाल देते हैं। पहले गेंदबाजी करते हुए सात में तीन और सेकंड करते हुए ग्यारह में दस विकेट है। लेग स्पिन इनको परेशान करती है बैटिंग देने में और बैटिंग करने में, और बैटिंग एवरेज इनका लगभग तेईस के आसपास का है। फिर अगला नाम है आपको मार्क वुड। दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया था कि मार्क वुड बढ़िया प्लेयर है और इसने सेकंड इनिंग में सत्रह इनिंग में 21 विकेट निकाले हुए हैं। अगर आप इसका हाईएस्ट देखेंगे तो चार विकेट का इसका हाईएस्ट है। मार्क वुड को रखा जा सकता है, कम से कम एक विकेट के लिए आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि ये खिलाड़ी आपको कर जाएगा। फिर इसके बाद Brad Wheal, Brad Wheal right arm medium है, 11 इनिंग 12 विकेट है। पहले गेंदबाजी कराओगे तो चार में दो है और सेकंड कराओगे तो सात में दस है। फिर है इसके बाद क्रिस सोल। क्रिस सोल ने निकाला है अंतर्राष्ट्रीय लेवल पे 10 इनिंग में 10 विकेट, पहले गेंदबाजी करते हुए पांच और सेकंड करते हुए भी पांच विकेट है। और अंतिम जो नाम है वो है ब्रैडली का, जिन्होंने नौ इनिंग्स में पंद्रह विकेट निकाले हैं और ज़्यादातर जो विकेट है वो है सेकंड इनिंग के अंदर। तो अगर इस खिलाड़ी को रखना है तो ये वैसे तो आपके फर्स्ट इनिंग के लिए बेटर ऑप्शन होगा, सेकंड इनिंग के लिए इसलिए नहीं हो पाएगा क्योंकि फिर मैं स्कॉटलैंड से बहुत बड़े स्कोर की उम्मीद कर नहीं रहा हूँ। अब अगर कैप्टन वाइस कैप्टनसी की बात करें तो पूरा फोकस तो वैसे भी इंग्लैंड की तरफ ही होने वाला है। जैसे आप देखेंगे कि बटलर कैप्टन होंगे Will Jack और मार्क वुड के साथ में। फिर अगर हम बात कर रहे हैं रिस्की की तो रिची बैरिंगटन, फिल सॉल्ट और आर्चर को ट्राई कर सकते हैं। अब है टीम कॉम्बिनेशन। तो दोस्तों माई इलेवन सर्कल एप्लीकेशन पर जो हमारी टीम है, जैसा मैंने आपको बताया कि एक तो मैंने पूरे गेंदबाज टीम में रख लिए हैं, ये यहाँ तक पूरे गेंदबाज हो गए।
अब जो टॉप थ्री के बल्लेबाज हैं जिसमें बटलर, सॉल्ट और Will Jack हैं, ये मेरे तीन बल्लेबाज हैं। और जो सामने वाली टीम से मैंने प्लेयर रखा है, एक जॉर्जी मुंसी और एक रिची बैरिंगटन मेरी टीम में है। अभी अगर ये टीम पहले गेंदबाजी कर रही होगी तो कुछ एक अलग कॉम्बिनेशन होगा जो मैं आपको Telegram पे शेयर कर दूंगा। Telegram का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और एक और विशेष चीज़ का ध्यान रखिएगा जिसके कि पंद्रह सौ रुपये का जो कैश बोनस है वो आपको डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से मिल जाएगा। और साथ ही साथ this game may be habit forming और financially risky, so please play responsibly. मिलता हूं मैं आप लोगों से अपनी अगली वीडियो में एक बार फिर, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, जय महाकाल।